नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारी चैनल बिहारी नॉन्स्टॉप नियूज में ते चलिए बिहार की दस प्रमुक बड़ी खबरों को जानते हैं बिहार में कुरोना काल के दोरान हुई बड़ी लापरवाही, खराब मास्क और घटिया पीपी, कीट से गई डॉक्टरों की जान बिहार में कुरोना महामारी के दोर में आम लोगों के साथ साथ बड़ी संख्या में डॉक्टरों और स्वास्त कर्मियों की भी जान गई है की मौत कुरोना वाइरस से होने के पीछे सबसे बड़ी वज़ा सरकारी अस्पतालों में डॉक्टरों को दिये गया खराब क्वालिटी के पीपी कीट और मास्क रहे हैं जांच पूरी होने के बाद फाइनल रिपोर्ट जारी की जाएगी बिहार में डॉक्टरों की मौत के कारण जानने के लिए आईयमे ने एक टीम बनाई थी इस टीम में IME के चेर्में डॉक्टर सहजानन्द प्रसाद सिंग के अलावे डॉक्टर अजय कुमार, डॉक्टर बीएस सिंग, डॉक्टर मंजु गीता, मिस्रा, डॉक्टर बसंत सिंग, डॉक्टर डीपी सिंग, डॉक्टर राजीव रंजन और डॉक्टर सुनिल कुमार सा इस जांच टीम ने कई चौकाने वाले खुलासे किये हैं। जांच टीम के मताबिक डॉक्टरों को सरकार की तरब से दिये गया पीपी कीट और मास्क की क्वालिटी पर सवाल खड़े किये गया है। इसके अलावा डॉक्टरों को गंबीर हालत में इलाज के लिए बेड और ऑ इसन मार के लिए तैयार रहिए। कुछ महने में 150 रुपए होगा पेट्रोल का भाव, डीजल के दाम में भी होगा भारी इजाफा। देश में पेट्रोल डीजल के साथ साथ रसोई गैस के बढ़ते दाम से अभी ही परिसान है तो आपकी मुसीबते और बढ़ने वाली भारत में पेट्रोल का दाम 150 रुपए परती लिटर तक जा सकता है डीजल का भाव भी 140 रुपए तक जाएगा एक अंतराष्टिय संस्था के रिसर्च में ये बाते सामने आई है पेट्रोल डीजल के दाम में इजाफे के कारण दूसरे सामानों के भाव में भी भारी विर में बीजल का भाव भी 100 रुपए से जादा हो गया है पेट्रोल और डीजल के बढ़ते भाव ने कई और सामानों की कीमत में इजाफा कर दिया है बिहार पुलीस में 1400 पदों पर होगी बंपर बहाली सरकार का बड़ा फैसला बिहार सरकार बंपर बहाली लेकर आई है मिली जानकारी के अनुसार करीब 1400 पदों पर बहाली की जानी है सुबे के प्रमुक सरकारी अस्पतालों के परीसर में ही अगनिसमन केंद्र यानि की फायर ब्रिगेड सेंटर इस्थापित किये जाएंगे ताकि आगलगी या इमर्जेंसी की घटना होने पर तुरंत कारवाई की पहले चरन में राजधानी के चार सरकारी अस्पतालों का चयन अगनिसमन केंद्र के लिए किया गया है इसके बाद इसका विस्तार दूसरे सरकारी अस्पतालों के साथ बड़े निजी अस्पतालों में भी किया जाएगा ग्रिहा विभाग ने इस दिसा में पहल सुरू कर पताया जा रहा है कि पटना के नियो गाडिनर सुपर स्पेसिलिटी अस्पताल इंद्रा गांधी इंसिट्यूट आफ मेडिकल साइंस पटना सिटी के गुरू गोविन सिंग अस्पताल और दानापूर अनुमंडल अस्पताल में सबसे पहले अगनिसमन केंद्र खोले जाएं दिवाली से पहले तेजस्वी ने फोड़ा रिकार्णिग बम कहा निटीज क्या क्या बाते करते हैं क्या आदेश देते हैं सब है मेरे पास हम गटिया राजनितिंग नहीं करना चाहते हैं दरसल तारापूर और कुसेशुर स्थान स्रीट पर होने वाले उपचुनाव प्रचार का सोर थमने के बाद तेजस्वी आदव ने गुरुवार को पटना के आपजेडी प्रदेश कारियाले में प्रेस कॉन्फरेंस आयोजित की थी इस दोरान उन्होंने नितीज कुमार पर जमकर हमला बोला तेजस्वी ने काया कि उपचुनाव में बिहार पुलिस जेडीउ के कारिकरताओं के रूप में काम कर रही है पुलिस की कारिसली पर सवाल उठाते हुए काया है कि मद्दाताओं से उनका हक छीना जा रहा है तेजस्वी ने केंद्रिया पुलिस फोर्स की सुरक्षा में चुनाव कराने की मांग की है तेजस्वी आदव ने सीधे सीधे मुखमंत्री नितीज कुमार पर हमला बोलते हुए काया है कि वे डरे हुए है तेजस्वी ने काया कि मुखमंत्री को ABCD और कखगगः का भी ज्यान नहीं है जब नौजवान रोजगार मांगते हैं तो उनसे किस तरीके से बात करते हैं नितीज कुमार की बौकलाहट साप दिख रही है गोली माने के नितीज कुमार के बयान पर काया है कि मुखमंत्री जी को अपने सिस्टम पर ही भरोसा नहीं है बौकलाहट की वज़़ा से वे इस तरह के बयान दे रहे हैं JDU नेता नीरज कुमार ने तेजस्वी पर बोला बड़ा हमला कहा उपचुनाओ के पहले ही तेजस्वी ने हार कबूला इसलिए प्रवचन दे रहे हैं JDU नेता नीरज कुमार ने काया कि उपचुनाओ से पहले तेजस्वी ने हार स्थान और तारापुर में होने वाले उपचुनाओ से पुर्व नेता प्रतिपक्ष ने अपना हार स्विकार कर लिया है और सायद इसी बात से वे बौकलाहट इस तरह अनाप सनाप बोल रहे हैं नीरजगुमार ने कहा है कि बिना मतलब के तिजस्वी यादव प्रवचन देने का काम कर रहे हैं जेडियू नेता निरजगुमार ने काया कि सजायाफ्ता पिता लालू प्रसाद यादव की मदद तिजस्वी ने होने वाले उपचुनाओं में ली है लेकिन लालू की मदद लेने के बावजूत उनमें आत्मविश्वास की भारी कमी दीख रही है। जाच Teak की संक्या केवल वाइरल वुखार की मरीजों की रह रही है। इन दिनों वाइरल वुखार की मरीजों की प्लेटलेट्स भी गिर रहे हैं। वहीं बिहार सरीप में डेंगू वा चिकनगुनिया के मरीज अधिक मिल रहे हैं। साथ कई बिमारियां सरीर में प्रवेस कर जाती है। सोललाग विद्धार्थियों में 79 फिश्दी नावांकन केवल 12 जीलों के उच्च सिक्चन संक्स्थानों में हुए हैं। इस तरह उच्च सिक्चा के अवसर कुछ इस सहरों एवंग जीलों में सिमटते जा रहे हैं। सेक्चनिक सत्र 2019-2020 के डाटा पर आधारित यह रिपोर्ट से साफ है कि कम सिक्चन संक्स्थानों वाले जीलों की विद्धार्थियों को उच्च सिक्चा के लिए अपने सहर या जीले से बाहर जाना पड़ रहा है। वहीं कुछ जीलों के सिक्चन संक्स्थानों में उनकी चमता कई गुना अधिक विद्धार्थियों का दबाव है। बैठक में यहा फैसला लिया गया है। इसका आयोजन किया जाएगा हालाकि इस दोरान कोविद प्रोटोकॉल का पालन करना अनिवार्ज होगा। बिहार में जूनियर डॉक्टरों का हरताल पटना में एनम्सेयच के प्रिंसिपल का घिराव वेतन बढ़ाने के लिए धरने पर बैठे डॉक्टर। इस वक्त एक बड़ी खबर राजधानी पटना से सामने आ रही है बिहार के मेडिकल कॉलेजों में जूनियर डॉक्टर हरताल पर चले गया है। पटना के दो बड़े अस्पताल प्यम्सेयच और अनम्सेयच में डॉक्टर धरने पर बैठ गया है। इमर्जेंसी सेवा को छोड़ किसी भी सेवा में डॉक्टर डॉक्टर पर नहीं गया है। बिहार में खुलेंगे 21 नए CNG स्टेशन जानिये किस किस सहर में खुलेंगे। और अंगाबाद कैमूर मुझफरपुर समेत कई जीलों में अगले दो माह में दिसंबर तक 21 नए CNG स्टेशन खुलेंगे। इसके बाद पटना में अभी CNG स्टेशन की कुल संक्या बढ़कर 18 हो जाएगी। फिलाग पटना में 12 CNG स्टेशन कारजरत है जबकि बेगु सराय में दो रोहतास गया नालंदा में एक-एक CNG स्टेशन काम कर रहा है। उधवार को नए CNG स्टेशन की स्टाफना एवंग पाइपलाइन के विस्तार के सम्मन में परिवहन सचीव संजय कुमार अगरवाल ने गेल, IOCL, ThinkGas, IOGPL, CNG प्रोवाइडर्स की साथ समिक्चा बैठा करने के बाद पत्रकारों से बात करते हुए इस बात की जानकारी दी परिवहन सचीव संजय कुमार अगरवाल ने सभी संबनित कमपनियों को निर्देश दिया है कि प्रमुक सहरों में नए CNG स्टेशन खोलने की कारवाई करे ताकि CNG चालित वाहनों को आसानी से CNG उपलब्द कराया जा सके परिवहन सचीव के समक्च सभी कमपनी के प्रतिन द्वारा CNG स्टेशन के प्रगती एवंग भोईस की योजनाओं को भी प्रस्तूत किया बताते चले कि CNG स्टेशन के स्थापना के लिए चार विविन कमपनियों द्वारा जीले में कार्ज चल रहा है सारन वैसाली, समस्तिपूर जहानाबाद, भोजपूर, रोहतास, कैमोर और अंगाबाद मुझफर पूर, बेगु सराय और गया में दिसंबर माह तक CNG स्टेशन खोलने की कारवाई की जाएगी तो आज के सुर्खियों में बस इतना ही दिहार से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथे साथ अपने दोस्तों और रिष्टेदारों में सेयर करना ना भोले, धन्यवाद